जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। मैं हूं Mayur Mogre. तो आज के इस वीडियो में हम बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक पर बात करने वाले हैं जो कि हाल ही में काफी न्यूज में चल रहा है। rahul gandhi, उनका जो सरनेम है Gandhi, ये कहाँ से पड़ा, ये क्यों आया, क्या वो सचमुच Gandhi है या फिर ओरिजिनली वो खान है? जो उनके फादर है, उनके जो फादर है उनका जो सरनेम है वो Gandhi कहाँ से आया, ये जो Gandhi परिवार है ये Nehru अपना सरनेम क्यों नहीं लगाता है, इन सभी चीजों पर हम बात करने वाले हैं। तो काफी दिलचस्प वीडियो होने वाला है, चलिए शुरू करते हैं। इस टॉपिक पर हम बात इसीलिए कर रहे हैं क्योंकि अभी हाल ही में नरेंद्र मोदी जी के द्वारा पार्लियामेंट में कहा गया कि Gandhi फैमिली को Nehru surname लगाने में परहेज है। अगर हमसे कोई स्कीम छूट जाती है जिसमें हम Nehru ना लगाए तो फिर Gandhi परिवार की जो आंखें हैं वो मोटी हो जाती है, लेकिन उनको ही Nehru surname लगाने में परहेज होता है, वो Gandhi surname जो है वो लगाए हुए हैं। और इस पर पलटवार करते हुए जो rahul gandhi जी है उन्होंने भी यहाँ पर कहा है, काफ़ी सारी चीज़ें कही है कि जो क्वेश्चंस मैंने पूछे थे उनके तो जवाब मुझे नहीं मिले, उल्टा यहाँ पर सरनेम जो है उस पर यहाँ पर सवाल जो है वो खड़े कर दिए गए। तो अब सवाल यही आता है कि जो इल्ज़ाम यहाँ पर लगाया जाता है या फिर जो कहा जाता है कि Gandhi परिवार ने अपना जो सरनेम है वो Gandhi यहाँ पर पॉलिटिकल सिनारियो के लिए चेंज किया है, जबकि वो मुसलमान मतलब खान जो है वो देखने को मिलते हैं। तो फिर अब यहाँ पर सच्चाई कितनी है और क्या यहाँ पर जो रियल ट्रूथ है वो यहाँ पर हम ढूंढने की कोशिश करने वाले हैं। अब वीडियो शुरू करने से पहले MM Academy App अगर आपने डाउनलोड नहीं किया है तो ज़रूर कीजिए। यहाँ पर आपको वेरियस कोर्सेज देखने को मिलेंगे UPSC के लिए और बाकी State PCS के लिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि GS 1, 2, 3, 4 सभी कोर्सेस यहाँ पर अवेलेबल है। प्लस यहाँ पर आपको जो पर्सनल कोचिंग है ये भी यहाँ पर मिलती है। पर्सनल कोच यहाँ पर आप जब जिम में जाते हो तो वहाँ पर ट्रेनर का होना बहुत ज़रूरी होता है, नहीं तो गलत एक्सरसाइज करके ज़िंदगी भर के लिए आपके शरीर में कुछ हानि हो सकती है, जो इंजरी है वो हो सकती है। उसी तरीके से आपके करियर में इंजरी ना हो, इसीलिए यहाँ पर पर्सनल कोच का जो फंडा है वो यहाँ पर लाया गया है। तो काफ़ी ज़बरदस्त तरीके से आपकी पढ़ाई जो है वो हो सकती है। काफ़ी अफोर्डेबल प्राइजेस पर यहाँ पर जो कोर्सेस है वो लाए गए हैं। तो जल्द से जल्द डाउनलोड कीजिए MM Academy App और वीडियोस को एंजॉय कीजिए। तो आइए यहाँ पर सबसे पहले तो हम ट्री डायग्राम के जरिए जो फैमिली है Gandhi फैमिली उनको समझने की कोशिश करते हैं, जिससे कि सरनेम कहाँ से आया ये यहाँ पर समझने में काफ़ी आसानी हो जाएगी। तो यहाँ पर सबसे पहले हम मोतीलाल Nehru जो है इन्हीं से शुरू करते हैं, क्योंकि ज़्यादा और पीछे जाकर कोई मतलब नहीं है। तो मोतीलाल Nehru, इनकी जो वाइफ है स्वरूप रानी Nehru, ये हमें देखने को मिलते हैं। मतलब बेसिकली यहाँ पर सरनेम क्या है, सरनेम यहाँ पर है Nehru, ठीक है। Then उसके बाद इनके जो बच्चे हैं वो हमें देखने को मिलते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए सबके नाम यहाँ पर याद रखने की कोई ज़रूरत नहीं है, है ना। यहाँ पर सिर्फ हमें क्या करना है, हमें जो सरनेम है वो कहाँ से आया है ये पता लगाना है। और हमारे यहाँ पर क्या होता है इंडिया में, जो फादर है उनका सरनेम मोस्टली लगाया जाता है, है ना।
तो फादर का सरनेम जो रहेगा वही यहाँ पर बच्चों का सरनेम जो है वो बन जाता है। और जब लड़की की शादी होती है तो लड़की की शादी होने के बाद जो पति का सरनेम रहता है वही सरनेम जो है वो भी लड़की का बन जाता है। तो यहाँ पर जैसे मोतीलाल Nehru है तो इनके साथ इनकी शादी हुई तो इनका भी सरनेम क्या हो गया, Nehru हो गया। Then उसके बाद इनके बच्चे हुए तो बच्चों का नाम क्या रहेगा, Nehru रहेगा जब तक शादी नहीं होती है लड़की की। अब यहाँ पर Jawaharlal Nehru है ना, then उसके बाद यहाँ पर ये पंडित एंड then उसके बाद ये इनका नाम जो है यहाँ पर चेंज हो रहा है। तो अब यहाँ पर Nehru रहने के बाद, यहाँ पर Nehru रहने के बाद अब इनकी जब शादी होगी तो इनकी वाइफ का सरनेम क्या रहेगा, जो हस्बैंड का सरनेम रहेगा। तो ये क्या हो रहा है, कमला Nehru. तो मतलब यहाँ पर Jawaharlal Nehru एंड उनकी वाइफ का जो सरनेम है वो क्या रहेगा यहाँ पर, Nehru. अब इनकी जो बेटी है वो कौन है, वो है इंदिरा Gandhi. अब यहां से सरनेम जो है वो हो रहा है चेंज। अब वो कैसे हो रहा है, तो यहां पर आपको ध्यान देना होगा कि इंदिरा Gandhi जो है उनका सरनेम हो रहा है चेंज शादी के बाद। उनका सरनेम कब चेंज हो रहा है, शादी के बाद। मतलब यहाँ पर शादी होने के बाद इंदिरा जो है वो बन जाती है Gandhi. क्यों? क्योंकि उनके जो पति है उनका सरनेम यहाँ पर लग रहा है। पति कौन है, Feroze Gandhi. समझ रहे हो अब यहाँ पर मतलब क्या हो रहा है, इंदिरा Gandhi यहाँ पर सरनेम कब चेंज हो रहा है, शादी होने के बाद। और शादी किससे हुई है, Feroze Gandhi से। एंड then अब यहाँ पर सरनेम जो है वो Gandhi लग चुका है। क्यों? क्योंकि इनका सरनेम जो है वो Gandhi था। तो अब यहाँ पर Gandhi surname लग चुका है। अब यहाँ पर हम बाद में आएंगे कि Gandhi surname आया कहाँ से। हम यहाँ पर सिर्फ अभी जो फैक्ट्स दिख रहा है उस पर ध्यान दे रहे हैं। तो यहाँ पर इंदिरा Gandhi कहाँ से आया Gandhi surname, Feroze Gandhi से शादी होने के लिए पति का सरनेम लगता है। अब जो पति का सरनेम रहेगा, मतलब जो पिता का सरनेम रहेगा वे बच्चों में आएगा। तो बच्चों में यहाँ पर जो बच्चे हैं राजीव Gandhi है ना एंड संजय Gandhi. तो यहाँ पर अब राजीव Gandhi जो है उनकी शादी होती है किससे, सोनिया Gandhi से। तो अब इनका सरनेम अगर Gandhi है तो सोनिया जी का सरनेम क्या रहेगा, Gandhi ही हो जाएगा। एंड then इनके जो बच्चे रहेंगे उनका सरनेम क्या होगा, rahul Gandhi है ना। तो इस तरीके से यहाँ पर rahul Gandhi जो है वो Gandhi यहाँ पर बने हैं। तो अब यहाँ पर ये जो एक क्वेश्चन था, ये जो एक क्वेश्चन था कि यहाँ पर Nehru क्यों नहीं लगाया जाता है, राहुल जी के सरनेम के साथ Nehru क्यों नहीं लगाया जाता है, तो ये तो बात सीधी फैक्चुअली पता चल जाती है, क्योंकि भाई यहाँ पर Jawaharlal Nehru जो है उनकी जो पुत्री है उनका विवाह हुआ एक Gandhi surname वाले व्यक्ति के साथ। अब यहाँ पर इनका सरनेम Nehru जो है वो होता तो शायद यहाँ पर इंदिरा Nehru रहती एंड then उसके बाद यहाँ पर राजीव Nehru रहते एंड राहुल Nehru रहते, लेकिन यहाँ पर इनका सरनेम Nehru नहीं था, इसलिए ये अपना जो सरनेम है ये राहुल Nehru नहीं लगा सकते हैं, है ना।
इनको वही लगाना पड़ेगा जो इनके पिता का सरनेम है। पिता का सरनेम वही रहेगा जो इनके पिता का सरनेम है, तो इनके पिता का जो सरनेम है वही यहाँ पर चलता आ रहा है। और इसी वजह से जब नरेंद्र मोदी जी ने यहाँ पर कहा कि Nehru जो सरनेम है वो क्यों लगाया जाता है, तो यहाँ पर rahul gandhi जी के द्वारा कहा गया है कि I asked the prime minister some questions, I asked him about his relationship with Mister Adani, I asked how Mister Adani has grown so fast. Prime Minister did not answer a single question. His response to my question was, why you are not called Nehru, why you are called Gandhi? Because generally in India, maybe Mr. Modi doesn't understand this, but generally in India, our surname is the surname of our father. मतलब इन्होंने क्या कहा है कि जो सरनेम होता है वो फादर का सरनेम होता है जनरली, और यहाँ पर इनके जो फादर है उनका सरनेम Gandhi ही था और इनके जो फादर है उनका सरनेम यहाँ पर Gandhi. इस वजह से यहाँ पर rahul gandhi जो है वो हमें देखने को मिलते हैं, Nehru देखने को नहीं मिलते हैं। चलो एक क्वेश्चन का जवाब मिल गया। अब दूसरा सवाल, सबसे बड़ा सवाल ये खड़ा होता है कि यहाँ पर Feroze Gandhi कैसे बने, इनका सरनेम क्या था, क्या ये Feroze Khan थे? और अगर Feroze Khan थे, अगर ये मुस्लिम थे, तो इन्होंने अपना रिलीजन जो है वो चेंज क्यों किया, और रिलीजन चेंज किया तो Gandhi surname क्यों लगाया, क्या पॉलिटिकल गेन के लिए लगाया? इसका सवाल अब यहाँ पर ढूंढने की कोशिश करते हैं। तो Feroze Gandhi कौन थे? Feroze Gandhi जो है वो बॉर्न हुए थे एज फिरोज जहांगीर Gandhi सितंबर 12 1912 को बॉम्बे में। उनके जो पेरेंट्स हैं रतिमाई एंड जहांगीर फरीदून Gandhi, ये पारसीज थे। मतलब यहाँ पर सीधा सीधा यहाँ पर पता चल रहा है कि ये मुस्लिम नहीं थे, ये बेसिकली पारसीज थे। और इनका जो सरनेम है वो खान नहीं था, इनका जो सरनेम है वो था Gandhi. अब यहाँ पर जहांगीर जो है मरीन इंजीनियर की इसमें काम कर रहे थे। तो अब यहाँ पर क्या होता है कि जो यंग फिरोज है वो इलाहाबाद मूव होते हैं उनके फादर की डेथ के बाद, और फिर उसके बाद वो स्टूडेंट थे at Ewing Christian College. And then उसके बाद ऐसा होता है कि Jawaharlal Nehru की जो वाइफ है कमला Nehru, वो यहाँ पर समझ लीजिए कि जो सत्याग्रहीज है उनके साथ कुछ जो विद्रोह है उस पर बाहर निकली थी। ईविंग क्रिश्चियन कॉलेज जो है वहाँ पर पिकेटिंग कर रही थी और वहाँ पर वो बेहोश हो जाती है, हीट की वजह से, क्राउड की वजह से वो बेहोश हो जाती है। और उनकी मदद के लिए यहाँ पर फिरोज जो है वो आते हैं, जो फिरोज Gandhi है वो यहाँ पर आते हैं। और फिर उसके बाद वो ब्रिटिश स्टाफ कॉलेज जो है वहाँ से ड्रॉप आउट हो जाते हैं एंड then freedom struggle जो है उसमें पार्टिसिपेट करना शुरू होते हैं। अब यहाँ पर इनकी उन्होंने मदद की थी, इसलिए अब जो Nehru परिवार है इनके साथ इनकी जो दोस्ती है वो यहाँ पर बढ़ जाती है और उनके घर पर इनका आना जाना जो है वो चलता रहता है। अब यहीं से जो Gandhi जी है, महात्मा Gandhi है, इनका जो का, काम है उससे काफ़ी उनका प्रभाव यहाँ पर Feroze Gandhi पर पड़ता है। और वो बोलते हैं कि यार मेरा जो सरनेम है वो तो Gandhi है ही, है ना, तो इसलिए अब यहाँ पर जो बेसिकली नाम जो है वो क्या करना है, G H A N D Y है, है ना। यहाँ पर हमें क्या करना है, जी एन डी एच I कर देना है। तो मतलब थोड़ी सी स्पेलिंग जो है वही यहाँ पर चेंज करना है, बाकी तो सब कुछ वैसा का वैसा ही रहेगा। तो इस तरीके से यहाँ पर उनका जो सरनेम है वो भी यहाँ पर वो चेंज कर देते हैं और फिरोज गांधी जो है वो यहाँ पर बन जाते हैं। और इसी दौर में उनकी मुलाकात होती है इंदिरा गांधी से भी, जो उस वक्त बेसिकली इंदिरा प्रियदर्शनी थी। तो ये आ, उनसे फाइव ईयर जूनियर थी और वो इंदिरा गांधी जी को प्रपोज करते हैं जब वो 16 साल की थी। लेकिन जो आ, उनकी माताश्री है कमला नेहरू, वो यहाँ पर ऑब्जेक्ट करती है कि उनकी जो पुत्री है वो काफ़ी ज़्यादा यंग है। तो इस तरीके से हमें देखने को मिलता है। अब यहाँ पर जो जर्नलिस्ट है सागरिका घोष, उन वो एक किताब में लिखती है Indira India's most powerful prime minister. As Kamla's health जो है, जो मतलब बेसिकली Jawaharlal Nehru की वाइफ थी, इनकी जो हेल्थ है वो डिटोरिएट होती है ट्यूबरकुलोसिस की वजह से। और वहाँ पर वो बेसिकली जर्मनी क्लिनिक में रहती है और वहाँ पर भी जो फिरोज़ गांधी अब गांधी बन चुके थे, तो वो यहाँ पर उनके फ्रेंड की तरह यहाँ पर उनकी मदद जो है वो करने आते हैं। एंड then उसके बाद यहाँ पर इंदिरा गांधी जो है वो ज्वाइन कर लेती है ऑक्सफोर्ड 1937 में। जो फिरोज़ गांधी है वो यहाँ पर लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स में पढ़ते हैं। जब दोनों की यहाँ पर मुलाकात होती है और दोनों प्यार में पढ़ते हैं और फिर यहाँ पर जो शादी है वो करने की ठान लेते हैं। और फिर यहाँ जब जाकर 1941 में वो इंडिया रिटर्न आते हैं और उसके बाद यहाँ पर जो शादी है वो कर लेते हैं 26 मार्च 1942 को ऑन रामनवमी आनंद भवन। अब यहाँ पर देख सकते हो कि हिंदू रिलीजन के हिसाब से उनकी शादी जो है यहाँ पर संपन्न होती है। एंड then उसके बाद यहाँ पर उनकी पॉलिटिकल जर्नी जो है वो शुरू हो जाती है। और पॉलिटिकल जर्नी कुछ ऐसी शुरू होती है कि यहाँ पर दोनों में जो मतभेद है वो बढ़ना शुरू हो जाते हैं और मतभेद यहाँ पर मनभेद जो है उसमें भी बदल जाते हैं। बेसिकली यहाँ पर जो फिरोज़ गांधी है उनको जो टेक्निक्स है, जो चीज़ें हैं वो यहाँ पर इंदिरा गांधी जी की पसंद नहीं आती है। बेसिकली यहाँ पर ये भी एमपी थे, इन्होंने भी काफ़ी सारी चीज़ें, आज जो हम प्राइवेट मेंबर बिल देखते हैं वो इनके द्वारा लाया गया। काफ़ी बार जो गवर्नमेंट थी, मतलब कांग्रेस गवर्नमेंट थी, उनकी भी आलोचना इनके द्वारा की गई है ना। एलआईसी के बारे में बोली, अलग अलग चीज़ों के बारे में काफ़ी गलत चीज़ों पर आलोचना भी इनके द्वारा की गई थी। इंदिरा गांधी जी को इवन उन्होंने फासिस्ट भी कहा था, समझ रहे हो आप। उनकी जो मतलब एक जो जिज्ञासा है वो किस तरीके से थी कि उन्होंने फासिस्ट कह दिया था अपनी ही वाइफ को। हुआ ऐसा था कि इंदिरा गांधी जी ने एक बार जो केरला की कम्युनिस्ट पार्टी थी उनको सीधा, मतलब डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड पार्टी थी, उनको सीधा खारिज कर दिया था। तो इसलिए यहाँ पर जो फिरोज गांधी है उन्होंने यहाँ पर फासिस्ट जो है वो कह दिया था इंदिरा गांधी जी को, और इससे उनकी दूरियाँ और बढ़ गई थी। एंड then उसके बाद दोनों सेपरेट भी हो जाते हैं। एंड then सितंबर 8 1960 को फिरोज गांधी जो है उनकी हार्ट अटैक की वजह से डेथ हो जाती है। जो वर्सेस है गीता के, रामायण के, कुरान, बाइबल चैंट किए जाते हैं, स्पेशल प्रेयर जो कंडक्ट की जाती है departed soul by Parsi priest. तो इस तरीके से पूरी जर्नी जो है वो हमें फिरोज गांधी की देखने को मिलती है।
तो अब यहाँ पर आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से यहाँ पर सरनेम जो है वो Gandhi पड़ा है। हालांकि कुछ जगहों पर यह भी कहा जाता है कि ये Feroze Khan थे और इन्होंने पॉलिटिकल गेन के लिए अपना नाम जो है वो चेंज किया, लेकिन खैर यहाँ पर अगर देखा जाए तो ये पूरी जर्नी जो है एज़ पर इंडियन एक्सप्रेस, ये पूरी जर्नी जो है Feroze Gandhi की वो हमें देखने को मिलती है और किस तरीके से यहाँ पर सरनेम Gandhi पड़ा है ये भी चीज़ हमें यहाँ पर देखने को मिलती है। तो वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो आप शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।